नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम चर्चा करने वाले हैं जो वैवाहिक बलात्कार के अपराधीकरण की मांग हो रही है, यानी Marital Rape को क्रिमिनलाइज किया जाए, इसके ऊपर बहस हो रही है, तो इस पे चर्चा करेंगे। बहुत ज़्यादा एक, अ, सेंसिटिव इशू है जिसके ऊपर डिबेट, एक बहुत अच्छी डिबेट होनी चाहिए ताकि इसको सही किया जा सके, इसके ऊपर एक बढ़िया कानून लेके आया जा सके। तो इसके ऊपर चर्चा करने वाले हैं, या फिर इसके ऊपर एक आर्टिकल आया उसके बारे में बात करेंगे कि अभी हाल फिलहाल में दिल्ली के हाई कोर्ट में, दिल्ली के हाई कोर्ट में वैवाहिक बलात्कार को, मतलब इसको अपराधीकरण, यानी जो शादी के, शादी में बलात्कार होते हैं, अपनी पत्नी के साथ बलात्कार होते हैं। देखिए सुनने में काफियों को एक अजीब सी चीज लग सकती है, क्या अ, पति भी अपनी पत्नी का बलात्कार कर सकता है क्या? ऐसा हो सकता है, ऐसा होता भी है। तो इसको क्रिमिनलाइज करने की मांग की गई है। अब क्यों किया गया है? देखिए, अगर एक महिला जिसकी शादी हो गई है, अब वो शादी होने के बाद अब कहे कि मैं शारीरिक संबंध अभी नहीं बनाना चाहती हूँ, बावजूद उसके उसका पति उसके ऊपर जबरदस्ती करके वो शारीरिक संबंध बनाता है, तो उसको बलात्कार की कैटेगरी में डाला जाए। इस करके यहाँ पर एक क्रिमिनलाइज, मतलब कि इसको क्रिमिनल, अ, के अंदर या फिर सेक्शन 375 आईपीसी के सेक्शन 375 के अंदर रखने की मांग की जा रही है। खैर, जब इसको एक पिटीशन डाली गई या याचिका डाली गई इसको क्रिमिनलाइज करने के लिए, तो सरकार ने कहा है कि हम एक, अ, कंस्ट्रक्टिव अप्रोच अपनाएंगे, इसके ऊपर विचार कर रहे हैं ताकि, अ, इसके ऊपर कोई सही हम कानून लेके आ पाएं। अभी आपको बताएंगे कि इसकी मांग क्यों, क्यों उठ रही है, साथ ही साथ सरकार का क्या जवाब है कि भाई वो अभी पीछे क्यों हट रही है कानून बनाने के लिए। अभी एकदम से नहीं हुआ कि एकदम से ही कहा कि, कि Marital Rape को क्रिमिनलाइज कर दिया जाए, नहीं, बहुत टाइम से मांग उठ रही है कि Marital Rape को, म, एक तरीके का क्रिमिनलाइज उसको किया जाए, अ, और सरकार इससे पीछे हट रही है। अभी बताएंगे क्या क्या कारण है और वाजिब कारण है या फिर ऐसे ही वो कारण दे रहे हैं। खैर, अभी देखिए आर्टिकल 370, आर्टिकल नहीं सची, आईपीसी की धारा, आईपीसी की सेक्शन 375 के अंदर बलात्कार शामिल है, उसके अंदर संशोधन करने की मांग की जा रही है कि आप इसके अंदर संशोधन कर दीजिए और यहां पर Marital Rape को इस कैटेगरी के अंदर डाल दीजिए। अच्छा, थोड़ा बहुत आप लोगों को बता देते हैं। अब यहाँ पर, अ, थोड़ा बैकग्राउंड में बात करें तो वैवाहिक प्रतिरक्षा यानी एग्जम्पशन, मैरिटल इम्यूनिटी, मतलब कि, अ, अगर कोई पति अपनी पत्नी के साथ जबरदस्ती कर रहा है तो उसको यहाँ पर सेक्शन 375 से उसको दूर रखा गया है। मतलब अगर आप उसको सेक्शन 375 में नहीं डाल रहे हो तो यहाँ पर एक ऐसी सोच दिखा रहे हैं जिसमें कहते हैं ना, अ, पितृ सत्तात्मक एक सोच आ रही है सामने, पैट्रियार्कल एक सोसाइटी, आप एक पैट्रियार्कल आप सोच दिखा रहे हो वहां पर कि जहां पर मर्दों की चल रही है, औरतों की उनकी सुनी नहीं जा रही। अगर उसने शादी कर ली है एक औरत ने तो वहां पर उसने अपना सब कुछ सब कुछ अपना आत्मसमर्पित कर दिया, उसकी कोई इच्छा नहीं है, उसकी हाँ या ना की कोई वैल्यू नहीं है, उसकी कोई शारीरिक अखंडता नहीं है, उसकी कोई गरिमा नहीं रह गई है। तो ये बात बोली गई है। देखिए, जब ये feminism स्टार्ट हुआ था, जो उसकी दूसरी लहर आई थी, देखिए feminism एक काफ़ी अच्छी चीज़ है कि इसमें महिलाओं का सशक्तिकरण किया जाए, जिनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जहां पर महिलाओं को दबा के रखा जा रहा है, उनके साथ बहुत ज़्यादा दुर्व्यवहार किया जा रहा है। मतलब कि एक तरीके से जब आप ये जो Marital Rape की बात सुन रहे हैं ना, ये आप अगर देखें तो इधर उत्तर साइड में, हरियाणा की साइड में आप देखें तो जहां पर एक ऐसी सोच दिखती है जहां ये कहा जाता है कि अगर शादी हुई है तो एक ही रात के अंदर व्यक्ति या फिर आदमी जो है वो अपनी पत्नी के ऊपर बहुत ज़्यादा मर्दाना ताकत दिखाने की कोशिश करते हैं। ये सोच व्यापक है हरियाणा साइड के यहाँ पर। तो 70 के दशक में जब ये feminism स्टार्ट हुआ था, मतलब 70 के दशक में इसकी दूसरी लहर आई थी, तो ऑस्ट्रेलिया जो है 1976 में Marital Rape को एक तरीके का उसको क्रिमिनलाइज करने वाला पहला देश बन गया था। फिर वहां पर उसके बाद स्कैंडिनेवियन कंट्रीज के अंदर, यूरोपियन कंट्रीज के अंदर वैवाहिक बलात्कार को अपराधीकरण अपराधी अपराध बना दिया गया, यानी उसको क्रिमिनलाइज कर दिया गया। ये यहाँ पर चल रहे हैं। लेकिन बहुत सारी कंट्रीज अभी भी हैं जहां पर अगर एक पति अपनी पत्नी की इच्छा के खिलाफ उसके साथ जोर जबरदस्ती कर रहा है तो अभी भी उसको कोई आ, कहा जा रहा है कि ये तो आ, उनको आ, बलात्कार की कैटेगरी से दूर रखा जा रहा है। बहुत सारी गल्फ कंट्रीज तो सारी की सारी होगी जहां पर वैसे भी महिलाओं को कम अधिकार है, और हमारे देश में भी अभी भी ऐसा ही है। बहुत सारे लोगों की ऐसी सोच है जो एक तरीके से जब शादी करके ले आते हैं तो पत्नी को एक सिर्फ वो एक संभोग के तौर पे ही देखा जाता है। काफ़ी ऐसा मान देखा गया है कि अपनी दैहिक पूर्ति के लिए उनके मेन कारण यही होता है कि वो दैहिक पूर्ति के लिए एक महिला के साथ शादी कर रहे हैं बस। तो वहां पर एक महिला को उसी नज़र से देखते हुए तो इसको वो कभी भी इसको सपोर्ट नहीं करेंगे। बहुत सारे लोग इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करेंगे कि Marital Rape भी एक चीज़ होती है, अगर पत्नी की इच्छा नहीं है, एक वो औरत की इच्छा नहीं है, तो बावजूद उसके उसका आ, उसकी कोई मान सम्मान नहीं है, उस, बस उसके साथ जोर जबरदस्ती की जा रही है। खैर, अब यहाँ पर एक छोटी सी आप चीजों को आप लोगों को बता देते कि वैवाहिक बलात्कार के अपवाद यानी एग्जम्पशन जो है, देखिए आईपीसी की जो धारा सेवेंटी थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव है उसके अंदर अगर एक पुरुष अपनी पत्नी के साथ जबरदस्ती बिना उसकी इच्छा के उसके साथ यौन संबंध कर रहा है तो उसको उससे छूट दी गई है कि आपको वहां पर सजा नहीं होगी, बशर्ते कि अगर लड़की की उम्र 15 साल से ऊपर है तो, लड़के और लड़की की उम्र दोनों की 15 साल से ऊपर है तो। अच्छा, यहाँ पर आ, एक एग्जम्पशन नंबर 2 है जिसमें ये बात बोली गई है कि 15 साल से अधिक आयु के पति और पत्नी में के बीच अगर अनैच्छिक यौन संबंध हो रहे हैं तो आर्टिकल थ्री, आर्टिकल सॉरी बार बार आर्टिकल आ रहा है कि आईपीसी की जो धारा है या सेक्शन 375 है वहां पर बलात्कार की परिभाषा से उनको बाहर रखा गया है। खैर अब यहाँ पर आपको अच्छा अच्छा इसके बारे में महिलाओं का इसके ऊपर क्या है कि क्यों ऐसा हो रहा है। देखिए महिलाओं का इस पे मूल अधिकारों के खिलाफ बहुत ज़्यादा कहा जा रहा है कि मूल अधिकार का हनन हो रहा है। वैवाहिक बलात्कार के कारण क्या होता है कि देखिए आर्टिकल 21, आर्टिकल 14, यानी देखिए आर्टिकल 21 का मतलब कि अपने जीवन, अपने दैहिक, अपनी बॉडी की जो स्वतंत्रता है आप उनका उल्लंघन कर रहे हो। दूसरा, कानून के समक्ष आप समझ नहीं रहे हो कि अगर शादी कर ली है तो शादी के अंदर क्या औरत ने अपना सब कुछ समर्पित कर दिया, क्या उसकी कोई इच्छा नहीं रही कि उसकी हाँ या उसकी ना की कोई वैल्यू नहीं रही, उसकी कोई शरीर की कोई डिग्निटी नहीं रही, उसकी कोई लिबर्टी नहीं रही। तो ये बात बोली जा रही है। तो वहां पर महिलाओं के जो मूल अधिकार है उनके खिलाफ ये चीजें हैं कि एग्जम्पशन जो आपने उनको दे रखा है। अच्छा, दूसरी बात ये कि बहुत ज़्यादा एक निराशाजनक प्रणाली है हमारे देश में न्याय की। कैसे? देखिए अब यहाँ पर इतनी लो रिपोर्ट हो रही है, कहीं पर भी इतने ज़्यादा नहीं। आपको जानकर हैरानी होगी एनसीआरबी इन्हीं के आंकड़ों के अकॉर्डिंग 99 के करीब जो है ऐसे केस हैं जो बाहर, मतलब कि बाहर के मतलब रिपोर्ट ही नहीं किए जा रहे हैं, मतलब आ ही नहीं रहे रिपोर्ट करने। एक तो ये हो रहा है। दूसरी ये चीज कि उनको कानून की जागरूकता ही नहीं है, इतने कमी है, उनको कोई अवेयरनेस नहीं है। दूसरी बात ये कि कई चीजें ऐसी होती हैं, लंबी प्रणा ये लंबी प्रक्रिया चलती है, जिसके चलते क्या होता है कि उन वो ऊब जाती हैं औरतें भी, इनको लगता है डर होता है कि इतनी इतनी लंबी प्रक्रिया चली, कैसे इन चीजों का सामना करेंगे, तो जिसके चलते बाहर ही सेटलमेंट हो रहा है, अदालत के बाहर ही समझौता हुआ जा रहा है। यहाँ पर एक एनसीआरबी के जो आंकड़े उन्होंने इकट्ठे किए हैं वो एक तरीके का इनका आंकड़े इकट्ठे करने का तरीका भी गलत बताया जा रहा है, तो ये भी बहुत चीजों को सुधारने की जरूरत है। अब आपको पता है कि 16 दिसंबर 2012 को जो गैंगरेप हुआ था, जिसने पूरे देश को झंझोड़ कर रख दिया था, राष्ट्रव्यापी विरोध हुए थे, प्रदर्शन हुए थे, तब एक समिति का गठन किया गया था। उस समिति का नाम था जे एस वर्मा समिति। और उन्होंने यहां पर जब अपनी रिपोर्ट में बताया कि वैवाहिक बलात्कार को भी इन्होंने अपनी उस रिपोर्ट में भी कहा था कि वैवाहिक जो Marital Rape है उसको आपको क्रिमिनलाइज करना चाहिए। आप ये जो सेवेंटी फाइव, 375 में जो एग्जम्पशन नंबर 2 है आप इसको ही खत्म कर दो ना, अब इसको ही खत्म कर दो। अभी फिलहाल सरकार ने एक बढ़िया काम किया है कि 18 साल से जो कम उम्र जो थी शादी की उम्र जो लड़कियों की थी, अब उसको बढ़ाकर 21 साल करने जा रही है। खैर ये भी अच्छी चीज है, लेकिन अब यहाँ पर एक बात बोली गई थी इसमें कि आप सेक्शन जो 375 का जो ये एग्जम्पशन नंबर 2 है आप इसको खत्म करिए ना, ताकि आप इसमें सबको ला सकें यहाँ पर। अब सरकार का क्या पक्ष है? देखिए, सरकार का पक्ष कहना ये कहना है कि अगर आप ये चीज़ें कर रहे हैं, वैवाहिक बलात्कार को आप एक अपराध की घोषित कर देंगे तो बहुत ज़्यादा बहुत सारी शादियों पर खतरा आ जाएगा, आप उनकी निजता के अधिकार का उल्लंघन कर डालेंगे। कहीं ना कहीं ये भी एक चीज़ लगती है। दूसरी चीज़ ये है कि देखिए, आपने एक आईपीसी की जो सेक्शन 498 है जिसमें बोला गया है कि जो होता है ना कि विवाह में महिला को महिला और उसके पति या ससुराल द्वारा उत्पीड़न यानी उनको हैरास किया जा रहा है, तो वहां पर ये इसका बहुत ज़्यादा दुरुपयोग हो रहा है, बहुत ज़्यादा रियलिटी में बहुत ज़्यादा दुरुपयोग हो रहा है। यहाँ पर मैंने जो मेरे आसपास मैंने जितने देखे हैं तो काफ़ी सारी महिलाओं ने इसलिए कह के बलात्कार मतलब बलात्कार के मतलब ये सेक्शन थ्री की धमकी देते हुए वहाँ से जो लड़के वाले हैं उनसे काफ़ी सारे रुपए वसूले हैं। खुद मैंने ये चीज़ें देखी है, तो इसका भी बहुत ज़्यादा दुरुपयोग होता जा रहा है। तो सरकार डर रही है कि अगर आपने उस चीज़ को अगर क्रिमिनलाइज कर दिया है, 2005 का दुरुपयोग मतलब ये यहाँ पर जो अधिनियम है 2005 में है तो इसका दुरुपयोग बढ़ता जा रहा है। अगर आपने उस चीज़ को क्रिमिनलाइज कर दिया है तो जो पति है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और आप इसको जस्टिफाई कैसे करेंगे कहाँ बलात्कार है कहाँ नहीं है, ये भी एक बहुत बड़ा डिबेटेबल इशू है। खैर, अब आगे चल के क्या होने वाला है, देखिए इसके ऊपर सुझाव ये दिए जा रहे हैं कि आप एक काम करिए ना, वैवाहिक बलात्कार को अपराधीकरण अगर आप करना ही है तो एक बहुत अच्छी शुरुआत होगी। इसमें आप करिए कि आपको अगर किसी की सजा डिसाइड करनी है तो उसके अंदर एक एक्सपर्ट कमेटी बनाइए। उस एक्सपर्ट कमेटी के अंदर आप मेडिकल स्टाफ को रखिए, बहुत एक्सपर्ट मेडिकल स्टाफ को रखिए, फैमिली काउंसलर रखिए, वहां पर जजेस को रखिए, पुलिस को रखिए, और उनके जो कपल के जो सेक्सुअल हिस्ट्री है वो उनको खंगालिए, उनके फिजिकल उनके साइकोलॉजिकल टर्म को, मतलब जो विक्टिम है उनकी सब चीज़ों को छानबीन करिए और फिर जाके वहां पर एक सजा का प्रावधान करिए। दूसरी बात यह है कि व्यवहार में बदलाव लाना होगा कि जो कानून की जानकारी नहीं है तो लोगों को कानून की जानकारी करवाई जाए, जो महिला हैं उनको सशक्तिकरण किया जाए, वहां पर उनके स्किल के अंदर डेवलपमेंट किया जाए, रोजगार बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर उनको देखिए, एक तो महिला जो होती है ना एक डिपेंडेबल मतलब बहुत ज़्यादा डिपेंड होती है पति के ऊपर, तो वहाँ पर उनको रोजगार का महत्व बताना होगा कि आप रोजगार करिए, आपको वर्किंग में आना होगा ताकि आप डिपेंड ना रहे। एक तो ये भी चीज़ होती है, काफ़ी सारी महिलाएं इसलिए बाहर नहीं आती क्योंकि उनको लगता है कि अगर मैं बाहर आई तो मेरे मेरा ध्यान कौन रखेगा, क्योंकि उसके घर वाले, जो महिला होती है, महिला के घर वाले उसका उसको अपनाने से स्वीकार मतलब अपनाते नहीं हैं, कहते हैं कि तेरी तो शादी होगी, अब तेरा ससुराल ही सब कुछ है, उधर ससुराल वाले इसको मार रहे हैं, तो ये वाली का, काफ़ी गंभीर इशू है। तो वहाँ पर उनको रोजगार के महत्व पर या फिर कहें उनके स्किल डेवलपमेंट पर, उनके पुनर्वास के ऊपर, कानून की जानकारी के ऊपर, उनको इन सब चीज़ों को अवेयरनेस करवानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तब जाके चीज़ें सुधार में आएंगी और तब जाके चीज़ों को यहाँ पर लागू किया जाएगा। खैर, ये तो था एक जो Marital Rape को क्रिमिनलाइज करने के ऊपर एक बहस हो रही है। उम्मीद है कि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी और आप अपने विचार भी रख सकते हैं कि आप क्या सोचते हैं इसके बारे में। और आपको इस वीडियो से रिलेटेड अगर पीडीएफ चाहिए तो आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो बस इतना ही था। और हाँ, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर दीजिए, शेयर चैनल को भी और वीडियो को भी। तो thank you for watching this video.